हेलो व्यूअर्स, आज हम exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 6 कर रहे हैं, जिसमें हमें दिया हुआ है तीन लगातार पूर्णांकों का योग 51 है, तो पूर्णांक ज्ञात कीजिए। तीन लगातार पूर्णांक हैं। पूर्णांक किसे कहते हैं? पूर्णांक संख्याएं ही होती हैं, लेकिन जिसमें प्लस वाली संख्याएं, माइनस वाली संख्याएं सब शामिल होती हैं। अब हमें यहाँ पर कहा गया है कि तीन लगातार पूर्णांक हैं। लगातार पूर्णांक का मतलब ये होता है, जैसे कि लगातार अगर संख्याएं हम कहें तो हम ऐसे लिखेंगे वन, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, या फिर दस, दस के बाद ग्यारह, ग्यारह के बाद बारह, या फिर एक हज़ार के बाद एक हज़ार एक, या फिर एक हज़ार दो। मतलब लगातार का मतलब ये होता है एक के बाद एक। तो इसका मतलब जो हमारे लगातार पूर्णांक होंगे वो भी एक के बाद एक होंगे। जैसे कि अगर हमारा पहला पूर्णांक अगर हम x मानेंगे तो दूसरा पूर्णांक x प्लस वन होगा, तीसरा पूर्णांक x प्लस वन और फिर उसके साथ एक और वन लगाएंगे, मतलब x प्लस टू होगा, क्योंकि हमें लगातार कहा गया है। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। इसलिए हम यहाँ पर मान लेंगे, हम यहाँ पर क्या मानेंगे, हम ऐसे मानेंगे यहाँ पे माना, माना कि पहली पूर्णांक संख्या, संख्या होता है ना पूर्णांक, पहली पूर्णांक संख्या वो है हमारी x, ठीक है। तो इसी तरीके से माना कि दूसरी, दूसरी पूर्णांक संख्या क्या हो जाएगी, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया लगातार जैसे एक के बाद दो आता है, दो के बाद तीन आता है, ठीक है, सौ के बाद एक सौ एक आता है, एक सौ दो आता है, तो वैसे ही x के बाद क्या आएगा। देखो यहाँ पे जब हम लगातार करते हैं तो क्या होता है, एक के बाद दो कैसे आता है, एक में एक और प्लस कर देते हैं तो दो हो जाता है। तीन कैसे आता है, अब ये वाला वन प्लस वन जो है उसके साथ एक और प्लस कर देते हैं तो तीन हो जाता है, फिर एक और प्लस कर देते हैं तो चार हो जाता है। वैसे ही यहाँ पे हम क्या करेंगे, दूसरे पूर्णांक में एक प्लस कर देंगे तो ये हमारा लगातार पूर्णांक बन जाएगा। ऐसे ही माना कि तीसरी पूर्णांक संख्या, तीसरी पूर्णांक संख्या क्या हो जाएगी, जो दूसरा हमारा पूर्णांक है पहले उसको लिखेंगे और फिर उसमें ही एक और प्लस कर देंगे। तो x plus one plus one को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, x प्लस वन और one two, x plus two लिख सकते हैं। तो हमारा पहला पूर्णांक ये हो गया, दूसरा पूर्णांक ये हो गया और तीसरा पूर्णांक ये हो गया। अब हम प्रश्न अनुसार समीकरण बनाएंगे, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं प्रश्नानुसार समीकरण।
जैसे कि हमें क्वेश्चन में कहा गया है। तो क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है, देखो तीन लगातार पूर्णांकों का योग 51 है। जो भी हमें क्वेश्चन में दिया हुआ होता है एक्चुअल में वही हमारे लिए हिंट होता है। अब यहाँ पे योग हमें 51 कहा गया है। योग का मतलब क्या होता है, जमा। तो हम जमा कर देंगे तीनों पूर्णांकों को। पहला पूर्णांक हमारा क्या है, x है, प्लस दूसरा पूर्णांक क्या है, ये वाला x प्लस वन, तो यहाँ पर x प्लस वन लिखेंगे। फिर हमारा वाला प्लस जो योग कहा गया है, फिर तीसरा पूर्णांक ये है तो इसको भी प्लस कर देंगे इसमें। इसको प्लस कैसे करेंगे, x प्लस टू और इज़ इक्वल टू क्या हो जाएगा, 51, क्योंकि तीनों का जो योग है वो 51 है। तीनों को हमने प्लस कर दिया। अब क्या होगा यहाँ पर देखो, ये भी x, ये भी x और ये भी x, x x x, कितने x हो गए, तीन एक्स। तो हम यहाँ पर लिख देंगे तीन एक्स प्लस ये दो और ये एक, दो और एक कितने हो गए, तीन, इज़ इक्वल टू फिफ्टी वन. अब यहाँ पर देखिए तीन एक्स हम ऐसे ही छोड़ देंगे, ये फिफ्टी वन। अब ये जो तीन है ये सिंपल संख्या है तो इसे भी इधर ही ले आओ सिंपल के साथ, प्लस में है तो इक्वल के इधर आके माइनस में हो जाएगी। तो फिफ्टी वन में से तीन गए, कितने बचे, आठ, और यहाँ पे बचे चार, फोर्टी एट। अब ये हो जाएगा x, x की वैल्यू निकालनी है ना तो सिर्फ x को ही छोड़ना है, सारी संख्या इधर ले आएंगे। फोर्टी एट और तीन इसके साथ गुणा में है तो कोई संख्या गुणा में होती है तो इक्वल के इधर आएगी तो किस में हो जाएगी, डिवाइड में हो जाएगी। तो डिवाइड कर दिया मतलब भाग में हो जाएगी। तीन इक्कम तीन, यहाँ पर तीन इक्कम तीन, एक हासिल लग गया, तीन चिक अट्ठारह। तो हमारा जो x की वैल्यू है वो हो गई x is equal to sixteen. ठीक है, इसी से हमारे सारे पूर्णांक निकल आएंगे। तो देखो हमने पहला पूर्णांक माना था तो हम यहाँ पर लिखेंगे पहली पूर्णांक संख्या, पूर्णांक संख्या is equal to x. X मानी थी ना हमने, और x की वैल्यू क्या आई है, x की वैल्यू आई है सिक्सटीन, तो हम यहाँ पर सिक्सटीन लिख देंगे कि पहला पूर्णांक सिक्सटीन है। ऐसे ही हम यहाँ पर लिखेंगे दूसरी पूर्णांक संख्या। अब दूसरी पूर्णांक संख्या x प्लस वन थी ना, x प्लस वन, तो x की जगह x की वैल्यू रखेंगे मतलब सोलह और प्लस ये एक, तो सोलह और एक कितने हो गए, सत्रह, तो दूसरी पूर्णांक संख्या सत्रह हो गई। वैसे ही हम यहाँ पर लिखेंगे तीसरी पूर्णांक संख्या। तीसरी पूर्णांक संख्या क्या थी, x प्लस टू, तो यहाँ पर लिखेंगे x प्लस टू, x की वैल्यू कितनी थी, सोलह और प्लस दो, सोलह और दो कितने हो गए? अट्ठारह। तो हमारे पहला पूर्णांक सोलह है, दूसरी सत्रह है, तीसरा अट्ठारह है। तो यहाँ पर देखो लगातार हो रहे हैं ना ऐसे सोलह, सत्रह और अट्ठारह लगातार हैं, बिल्कुल हैं। फिर भी आपको डाउट है, आपको चेक करना है। तो देखो क्वेश्चन में हमें दिया हुआ था कि तीनों पूर्णांकों का जो योग है वो फिफ्टी वन है। तो योग मतलब जमा, तो हम तीनों पूर्णांकों को एक बार जमा करके देख लेते हैं रफ वर्क में, मतलब सोलह को, सत्रह को और अट्ठारह को जमा कर लेते हैं तो हमें पता चल जाएगा। ये हो गए आठ और सात, सात और सात चौदह और एक पंद्रह, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस का एक हासिल लगा दो, दो और एक तीन, तीन और एक चार, चार और एक पाँच, फिफ्टी वन। इसका मतलब हमारा आंसर सही है। आप ऐसे पेपर में चेक भी कर सकते हैं अपना आंसर। इसी के साथ आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। बाय गाइज। और हाँ, वीडियो को लाइक करना मत भूलना। अगर आपको क्वेश्चन समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके के maths के क्वेश्चन आपको 8th क्लास से रिलेटेड मिलते रहते हैं। Bye guys.